Hello friend, welcome to my channel. आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। आज हम कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर आए हैं, जिसमें आपको 28 और 29 दिसंबर के बेस पर क्वेश्चन लिए गए हैं। इस प्रकार के क्वेश्चन आपके परीक्षा में आ रहे हैं, जो आने वाले शिफ्ट में देखने को मिलेंगे। तो इसमें हमने पैडागॉजी के कुल पंद्रह क्वेश्चन लिए हैं। तो देखिए, जांचिए अपने आप को कितना आपका क्वेश्चन कर पा रहे हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन है, कह रहे हैं कि आपकी कक्षा में कुछ बच्चे लिखित, लिखते समय वर्तनी की त्रुटियाँ करते हैं, आप क्या करेंगे? बच्चों को उनकी गलती के लिए डांटेंगे? गलत। बच्चों को लिखित भाषा का समृद्ध परिवेश देंगे। अगला करें, बच्चों की त्रुटियों पर लाल घेरा लगाएँगे ताकि वे उन्हें देख सके? नहीं। करें, उन त्रुटियों को शब्दों को सही रूप में बीस बीस बार लिखने के लिए कहेंगे। नहीं, तो ये ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा, बच्चों को लिखित भाषा का समृद्ध परिवेश देंगे। अगला प्रश्न देखिए, करें कि भाषा शिक्षण की प्रत्यक्ष विधि है। भाषा शिक्षण की प्रत्यक्ष विधि विधि में करें कि अनु, अनुवाद का सहारा लिया जाता है। अगला करें, मातृभाषा का प्रयोग किया जाता है। करें कि लक्ष्य भाषा के परिवेश का निर्माण किया जाता है। नहीं, संरचनाओं का अभ्यास नहीं। तो इसमें देखिए ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, मातृभाषा का प्रयोग किया जाता है, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, हिंदी भाषा शिक्षक का दायित्व है। तो हिंदी भाषा शिक्षक का दायित्व है, पहला कह रहे हैं ऑप्शन है करें पाठ्य पुस्तक पढ़ाना, पाठ्यक्रम को जल्दी से समाप्त करना नहीं, भाषा प्रयोग के अवसर जुटाना या भाषा की परीक्षा लेना, तो ये भी नहीं। तो ये ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, भाषा प्रयोग के अवसर जुटाना। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, प्राथमिक स्तर की शिक्षा मुख्यतः, तो प्राथमिक स्तर की शिक्षा मुख्यतः करें कठिन है, सरल है या अन्य विषयों का अध्ययन अध्ययन है या मुख्यतः भाषा विधि है। तो ये आपका ऑप्शन नंबर डी होगा, मुख्यतः भाषा विधि है।
अगला प्रश्न है, करें कि व्याकरण सिखाने का सर्वश्रेष्ठ तरीका है। व्याकरण के सूत्र कंठस्थ कराना नहीं, याद करने वाला कंठस्थ कराने वाला हमेशा गलत होता है। व्याकरण के नियमों पर आधारित अभ्यास कराना। अगला पाठ के संदर्भ में व्याकरणिक नियमों को स्पष्ट, नियमों को स्पष्ट करना। तो ये ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा। व्याकरण सिखाने का सर्वश्रेष्ठ जो तरीका है पाठ के संदर्भ में व्याकरणिक नियमों को स्पष्ट कराना। अगला प्रश्न देखिए, करें कि सतत एवं व्यापक मूल्यांकन का अर्थ है। करें सभी विषयों का मूल्यांकन, सह शैक्षिक क्षेत्र का मूल्यांकन, या सी नंबर करें शैक्षिक एवं सह शैक्षिक क्षेत्र का मूल्यांकन। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, शैक्षिक एवं सह शैक्षिक क्षेत्र का मूल्यांकन। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा सूक्ष्म गतिक कौशल का उदाहरण है? तो कह रहे हैं कि कूदना, लिखना, दौड़ना, पढ़ना। तो आपका क्या हो जाएगा? लिखना, बी नंबर लिखना। कुल चार जो है कौशल हैं, तो इसमें आपका लिखना हो जाएगा। यानी कि बच्चों को लिखना सिखाने में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। कह रहे हैं कि सुंदर लेखन, वर्तनी की शुद्धता, काव्यात्मक भाषा या विचारों की अभिव्यक्ति। तो विचारों की अभिव्यक्ति हो जाएगी, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, कह रहे हैं कि एनसीएफ 2005 की शुरुआत रविन्द्रनाथ टैगोर के किस निबंध से होती है? तो कह रहे हैं कि सभ्यता और शिक्षा के, या सभ्यता और प्रगति के, या सभ्यता और प्रगति, या प्रगति के साथ सभ्यता। तो इसमें हो जाएगी सी नंबर, सभ्यता और प्रगति। अगला प्रश्न देखिए, कह रहे हैं कि एनसीएफ में एनसीएफ निम्न में से एनसीएफ की संचालन समिति का गठन किसकी अध्यक्षता में किया गया? तो कहने की professor Yashpal, professor Yashraj, professor Yashram या प्रोफेसर यश कुमार। तो इसमें ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, प्रोफेसर यश यशपाल की अध्यक्षता में की गई थी। अगला देखिए।
कहें कि एनसीएफ 2005 के अनुसार बालक की प्राथमिक शिक्षा की भाषा होनी चाहिए। कहें कि स्थानीय भाषा, विदेशी भाषा, कठिन भाषा या को, कोई भी भाषा। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा स्थानीय भाषा। तो एनसीएफ जो जो प्राथमिक शिक्षा पर जो बढ़ावा देता है कि कहता है कि बच्चे की जो शिक्षा है वो ये स्थानीय भाषा पर दी जाए। अगला प्रश्न देखिए, कहें कि बालकों की शिक्षण प्रक्रिया एनसीएफ के अनुसार कैसी होनी चाहिए? कहें कि रटंत पद्धति से मुक्त, सॉरी रटंत पद्धति से युक्त या रटंत पद्धति से मुक्त। तो ये बी नंबर हो जाएगा। रटंत पद्धति से क्या हो, होना चाहिए? मुक्त होना चाहिए, मतलब रटने पर दे, बल नहीं देना चाहिए, उसे स्वयं करके सीखने पर बल देना चाहिए। अगला प्रश्न है, कहें कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या फ्रेमवर्क 2005 ने अपनी समझ से स्पेस प्राप्त की है। कहें संज्ञानवाद से, रचनावाद से, अनुदेशन से या उपयुक्त सभी। तो ये इसमें बी नंबर हो जाएगा रचनावाद। तो यहाँ पे अपनी समझ रचनावाद से प्राप्त की है, तो रचनावाद से। अगला प्रश्न है, कहें कि एनसीएफ 2005 बल देता है शिक्षक केंद्रित शिक्षा पर, स्वयं करके सीखने पर या रटने की पद्धति पर समस्या हल करने पर। तो आपका बी नंबर हो जाएगा, स्वयं करके सीखने पर बल देती है। अगला प्रश्न देखिए, कहें कि भाषाई कौशल में अंत में किसका, सॉरी, भाषाई कौशल में अंत में विकास कराना चाहिए। करें सुनने का, बोलने का, पढ़ने का या लिखने का। तो ये आपका लिखने का हो जाता है। तो देखिए इसका क्रम है, पहले सुनना है, सुनना, फिर बोलना, फिर पढ़ना, फिर लिखना। तो ये आप क्रम में याद रखिएगा, लिखना। तो सुन, सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना। तो कह रहे हैं कि सब अंत में क्या कराना चाहिए? पहले अंत में लिख, लिखने का। अगर यही करता था सबसे पहले तो सुनने का, ठीक। तो ये क्रम आप देखिए। तो बस इतना ही, इस कुल पंद्रह प्रश्न लिए थे। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया। अगर पसंद आया तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब एवं शेयर जरूर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।